तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर, जीमेल अकाउंट को मोबाइल से लॉगआउट कैसे करते हैं, कैसे हटाते हैं। अगर आपने भी अपने मोबाइल में बहुत सारे जीमेल अकाउंट लॉगिन कर रखे हैं, किसी एक अकाउंट को आपको लॉगआउट करना है, मोबाइल से हटाना है, तो आप लॉगआउट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी अकाउंट्स एंड सिंक, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक गूगल का ऑप्शन दिखाई देगा। आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर गूगल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको गूगल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपने अपने मोबाइल में जितने भी जीमेल अकाउंट लॉगिन कर रखे हैं सारे अकाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। अगर आपको इस तरह से सेटिंग नहीं मिल रही है तो मैं आपको एक दूसरा तरीका भी बता देता हूं। आपको जीमेल ऐप को ओपन करना है, ठीक है। जीमेल ऐप को ओपन करने के बाद आपको ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे में सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जितने भी जीमेल अकाउंट लॉगिन होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको मैनेज अकाउंट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर भी आपको गूगल का ऑप्शन दिखेगा, आपको गूगल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर भी आपको सारे जीमेल अकाउंट दिखाई देंगे जो आपके मोबाइल में लॉगिन है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल में तीन जीमेल अकाउंट लॉगिन है। अब इनमें से जो नीचे वाला अकाउंट है इसे मुझे यहाँ से लॉग आउट करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, जो भी जीमेल अकाउंट आप लॉग आउट करना चाहते हैं उस पर आपको एक बार टैप करना है इस तरह से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव अकाउंट। जैसे ही दोस्तों आप रिमूव अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो आपका जीमेल अकाउंट मोबाइल से रिमूव हो जाएगा, लॉग आउट हो जाएगा, हट जाएगा, डिलीट नहीं होगा, वो आपके मोबाइल में नहीं रहेगा। आप दोबारा से लॉगिन कर सकते हैं, किसी और मोबाइल में लॉगिन कर सकते हैं, डिलीट नहीं होगा, सिर्फ लॉग आउट हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा मोबाइल से, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पर रिमूव अकाउंट्स पर क्लिक करना है, एक पॉपअप आएगा, फिर से आपको यहां पर रिमूव पर क्लिक करना है तो आपका जो जीमेल अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहां पर अब दो ही अकाउंट दिखाई दे रहे हैं जीमेल के। अगर आप दोबारा से उसी अकाउंट से लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन कर सकते हैं।